हेलो स्टूडेंट्स आप सब कैसे हो आश्या करते हूं सब ठीक होगी आज हम करते हैं एक्सराइज 4.6 क्लास 6 ओके अब हम हमारा चैप्टर आज कंप्लेट हो जाएगा लास्ट एक्सराइज है 4.6 इसमें आप किस के बारे में पढ़ेंगे कि सर्कल के बारे में पढंगे हमें सब के बारे में बतांगे अब मैं आपको first है हमारे पास from the figure आपको एक figure दे रखिए identify और इन questions के answer देंगे हम कैसे the center of circle circle का center क्या है यह हमारे पास क्या है circle का center center क्या होता है जहां पर रखके हम एक compass से ऐसे draw करते है center को उसको हम क्या बोलते हैं उसका center तो यह हमारे पास क्या है O is the center next है three radius radius हमारे पास क्या होती है जो O center है center से circle की जो distance होते है उसको हम क्या बोलते है radius से और वो हमेशा क्या होती है equal O A O B and O C यह हमारे पास सभी क्या है radius और सभी की distance भी क्या होगी equal एक जो circle है उसके अंदर हम कितनी भी radius डो कर लें सभी के मेशा length equal होती है तो हमारे पास क्या है क्या आ जाएगा O A O B and A O C यह हमारे पास क्या आ गई three radius next है a diameter diameter क्या होता है जब radius काम double करते हैं तो क्या होता है diameter और diameter होता है circle के एक point से दूसरे point पर मिला है जो center से होके जाता है अब हमारे पास A से C को मिला रहे है हम कहां से होते हुए center से तो जब A से हमने C को draw किया तो यहां से यहां तक क्या है radius और यह भी क्या है radius तो दो बार radius आ गई इसलिए हम इसको क्या बोल देंगे two times of way radius से two times of way radius इसको हमें ऐसे भी बोल सकते है ठीक है और इसका नाम हमारे पास क्या है A C तो हमारे पास diameter क्या आजेगा आपके पास A C next है code एक code क्या होती है code हमारे पास होती है कि circle के 2 points को मिलाने के लिए draw की गई एक line को हम क्या बोलते है code वो line center से draw नहीं करेगी center से line नहीं करेगी means center से अगर हमारे पास lie करेगी center को cut करते हुए निकलेगी तो हम क्या बोल देंगे diameter और center से अगर cut करते हुए नहीं जाएगी तो उसको हम क्या बोल देंगे code तो ये तो आपके पास क्या था diameter हो गया जिब center से cut करते हुए गया है और ये मारे पास E से D है ये मारे पास देखो circle के 2 points को मिला रही है बट center से cut करके नहीं गई center से cut करके नहीं गई तो इसलिए हमने इसको क्या बोल दिया cord तो हमारे पास cord क्या है E, D next है two points in the interior इसके अंदर कोई भी 2 points है हमारे पास ये circle है circle के अंदर कोई भी 2 points है एक तो हमारे पास circle के अंदर क्या होता है center center का नाम हमारे पास क्या है O, तो एक point क्या हो गया O, और दूसरा point क्या दे रखा है P, O and A, P next है a point in the exterior इससे भार एक point exterior क्या होता है बार, और circle से बार क्या point है क्या हो, तो इसको हम क्या बोल देंगे क्या हो, इस sector sector इमारे पास क्या हॉतता है जब हम दो radius से जुड रो किया जयसे हमारे पास एक radius O A है, एक radius से O B है ठीक है, इन दोनों से जो हमारे पास ये distance ये जो मारे पास area cover किया इन्होंने ये जो area cover किया इसके अंदर जो भी आपके पास है जैसे ये area ठीक है तो ये मारे पास पूरा का पूरा क्या हो जाएगा इसका sector क्या होगा ये sector जो दो radius से cover किया है ठीक है दो radius थी मारे पास o a and o b और इससे जो इन्होंने area cover किया जो area इन्होंने bound किया उसको हमने क्या बोल दिया area sorry sector क्या बोल दिया है के sector और इस sector का नाम क्या बोल देंगे हम o a b या a b o ठीक है o a b ये मारे पास क्या हो गया o a b नेक्स्ट है हमारे पास इस segment segment होता है ये तो हमारे पास सेंटर से दो radius रोगी थी और जो segment होता है वो क्या होता है कि circle पर एक chord रोग की जाती है और उसमें जो area आता है ये हमारे पास क्या आ जाएगा ED हमने chord रोग कर रही है ये chord और ये हमारे पास क्या है कि आर्क है इन दोनों के बीच का ये जो area है ये क्या बोल देंगे हमें एक segment ठीक है फिर आप एक कोशन आता है कि minor segment and measure segment माइनर सेगमेंट होता है आपके पास माइनर क्या होता है छोटा और measure क्या होता है बड़ा sector में भी और segment में भी दोनों आएंगे हमारे पास एक आजाएगा minor और एक क्या आएगा measure ठीक है अगर हम minor segment पूछते है माइनर सेगमेंट तो हमारे पास क्या होगा mince छोटा तो हमारे पास यहां मान लिया कोई भी point का नाम दे देते हम हम नहीं यादे दिया X point तो minor क्या होजएगा EXE D minor में क्या आजएगा EXE D और measure में क्या आजएगा जो बड़ा part है इसका EBD यह जो हमारे पास है ठीक है इसको हम क्या बोल देंगे EBD यह मारे पास है मेजर सेगमेंट इसी तरह सेक्टर में भी होता है हमारे पास से माइनर सेक्टर आजाएगा अगर माइनर में पूछ लेता है कि माइनर सेक्टर तो माइनर सेक्टर कौन सा है जो सो चोटा है हमारे पास से ओ पे देखो यहां भी एंगल बना रखा है और ओने इधर भी एंगल पूरा तो यह जो चो टैंगल है यह किस के लिए A O B के लिए तो इसको तो माइनर के लिए तो क्या बोल देंगे A O B और मेजर के लिए A और इधर से गुमा के जब वापस आए तो यह हमारे पास क्या हो जाएगा A O B बट कैसा है यह मेजर के लिए यह माइनर के लिए नहीं है यह हमारे पास किसके लिए है? major के लिए इसके लिए पॉइंट जैसे हमारे पास C point दे रखा A, C, B इस पॉइंट को अगर हम not कर लेंगे तो इससे पता चल जाएगा कि हमारे पास किदर से गुम क्या है? ऐसे आए हैं ना हमारे पास A, C, इसका नाम हम क्या रख देंगे? मेजर में A, C, B. A और इदर से C आया और फिर वापे से B आ जाएगा, ठीक है? तो यह मर पास क्या आ जाएगा? माइनर और मेजर सेगमेंट and मेजर सेक्टर. Next है, second. Is every diameter of a circle also a chord? क्या हर एक जो भी circle होता है, उसके अंदर every diameter, हर एक diameter of a circle, circle के अंदर जो diameter draw किया गया है, also a chord? क्या वो एक chord होता है? Yes, it is also a chord? Yes, every diameter of a circle is also a chord. और वो code उस circle की सबसे बड़ी code होती है. Next है, is every code of a circle also a diameter? क्या circle के अंदर जो code draw की जाती हर एक कोड diameter होती है? नहीं, यह तो नहीं हो सकता, क्यों, जैसे हमारे पास यह भी एक chord है, और यह भी एक chord है, बट यह हमारे पास circle के center से touch करके गई है, तो इसको तो हमने क्या बोल दिया, बट यह touch करके नहीं गई, तो इसको हमने simple क्या बोल दिया? यह हमारे पास diameter भी है, और chord भी है, बट यह only क्या है के chord, तो जितनी भी यह chord है, क्या भी diameter हो सकती है, diameter नहीं हो सकती, क्या बोल देंगे? नहीं, no every chord of a circle is not a diameter, next time, draw any circle and mark, कोई भी एक circle ड्रो करो और उस पर मार्क करेंगे, यह हमने एक circle ड्रो कर लिया, जो आपको figure दे रखिया, उसी के chording हमने, ऐसे एक circle ड्रो कर लिया, वही चीज़ हैं इसके अंदर, its center, इसका center क्या है? O, a radius, इसके radius क्या है? O, A, O, B, O, C, कोई भी एक नाम लिख दिया, O, B, इसका diameter क्या है? A, C, sector, sector क्या आजेगा? O, A, B, यह हमार पास एक sector आ गया, next is C, true or false, true or false बताएंगे, two diameters of a circle, will necessary intersect, कोई भी हमार पास circle है, अगर हम उसके अंदर, दो diameter draw करेंगे, तो क्या यह condition हमार लिए necessary है, कि दोनों intersect करेंगे, कैसे? देखो हमार पास, एक तो हमार पास यह आ गया, और दूसरा, अगर हम इसको ऐसे draw कर दें, मान लिया, मैं इस point को यहां से ऐसे मिला देते हूं, ठीक है? तो यह हमार पास मिलाने के बाद, यह दोनों intersect कर रहे हैं, diameter त हमेशा circle के interior में होता है, यही जरूरी है, बिलकुल हमेशा इसके interior में होता है, exterior में center होता ही नहीं, यह थी हमारी exercise 4.6 है, और साथ-साथ chapter भी खतम, thank you.